Hello guys, welcome to Tacit classes English with Monika. आज हम पढ़ेंगे The Heritage of India. आपकी प्रोज बुक का ये लास्ट चैप्टर है। The Heritage of India क्या मतलब है इसका? हेरिटेज, हेरिटेज का मतलब होता है धरोहर। कौन सी धरोहर? सांस्कृतिक धरोहर। तो ए एल बाशम ने क्या बताया है इस चैप्टर में? उन्होंने हमारे भारत की सांस्कृतिक धरोहर के बारे में बात की है। वो जो थे ए एल बाशम, वो हमारे भारत के कल्चर से, भारत की संस्कृति से बहुत अधिक प्रभावित थे, बहुत ज़्यादा प्रभावित थे। तो उनकी एक बुक थी the wonder that was India. उस बुक का एक पार्ट है The Heritage of India, यानी आपका chapter the heritage heritage of India इनकी book the wonder that was India से लिया गया है। ये जो बुक थी बच्चों, ये भारतीय संस्कृति का एक सर्वेक्षण थी। इस बुक में जो सर्वे किया गया था भारतीय संस्कृति का, उसको पेश किया गया था। ठीक है, तो इस चैप्टर में ये जो लेखक हैं ए एल बाशम, वो हमें ये बताते हैं कि प्राचीन हिंदू सभ्यता बहुत ही गुणों से युक्त थी, बहुत रिच था हमारा कल्चर जो था। इसमें बहुत सारी संस्कृतियां आके समाहित हुई थी, यानी बहुत सारी भारत भारतीय संस्कृति के अतिरिक्त इन पर और संस्कृतियों का भी प्रभाव हमें दिखाई देता था। लेकिन इतना सब कुछ होने के बाद भी भारतीय संस्कृति जो है अपने अलग रूप में, सबसे अलग और सबसे उत्कृष्ट रूप में खड़ी हुई थी। ठीक है, और क्या बताते हैं एल बाशम, हमें ये भी बताते हैं इस चैप्टर में कि अब क्या हो रहा है, अब हमारा जो भारत है वो बदल रहा है। अब जो है पतियों की चिताओं के साथ विधवाओं को जलाया नहीं जाता है। अब छोटी-छोटी बच्चियों की जो है बचपन में शादी नहीं की जा सक नहीं की जाती है और ना ही कोई जातीय भेदभाव अब दिखाई देता है। ठीक है, चाहे ब्राह्मण हो, चाहे शूद्र हो, चाहे वैश्य हो, सब एक साथ रेलगाड़ी में यात्रा करते हैं, है ना। तो अब क्या हो रहा है, अब वर्तमान काल की परिस्थितियों के अनुसार हमारा भारत देश जो है ढलता चला जा रहा है। तो इस चैप्टर में जो ए एल बाशम है वो ये आशा करते हैं कि भारतीय संस्कृति जो है कभी भी समाप्त नहीं होगी, क्योंकि उसकी जो नींव है वो बहुत ही सुदृढ़ है। तो चलिए शुरू करते हैं लाइन वाइज लाइन हिंदी में इसका एक्सप्लेनेशन, ताकि ये चैप्टर आपको अच्छे से समझ आ जाए और एग्ज़ाम में अगर आपको इसकी एक्सप्लेनेशन लिखने को आए, क्वेश्चन आंसर्स लिखने को आए तो वो आप अच्छे से लिख सकें। तो चलिए शुरू करते हैं।
Ram Mohan Roy had sounded the theme with his passionate advocacy of social reform. Ram Mohan Roy ने सामाजिक सुधारों के लिए अपना प्रबल समर्थन देकर समाज सेवा के नए युग का श्री गणेश किया था, यानी नए युग की शुरुआत की थी। Vivekananda repeated it with a more nationalist timbre. Vivekananda ने इसे राष्ट्रवादी स्वर से जो है और भी अधिक, है ना, राष्ट्रवादी स्वर से और भी अधिक जोर से इसको क्या किया, इसको दोहराया। कब? When he declared that the highest form of service of the great mother was social service. तो विवेकानंद ने इसे राष्ट्रवादी स्वर से उस समय और अधिक दोहराया जब उन्होंने डिक्लेयर कर दिया, स्पष्ट रूप से कह दिया कि मातृभूमि की सेवा का सर्वश्रेष्ठ स्वरूप क्या है, समाज सेवा है, है ना। कि ग्रेट मदर, ग्रेट मदर कौन? मातृभूमि, तो उसकी सेवा का सर्वश्रेष्ठ स्वरूप क्या है, समाज सेवा है। ठीक है। Other great Indians chief of whom was Mahatma Gandhi. और महान अन्य जो भारतवासी थे उनमें महात्मा गांधी मुख्य थे। ठीक है। Developed the theme of social service as a religious duty and the development continues under Gandhi's successors. समाज सेवा को धार्मिक कर्तव्य के रूप में विकसित किया और ये जो विकास था गांधी जी के उत्तराधिकारियों द्वारा अभी भी जारी है। मतलब गांधी जी ने क्या किया, गांधी जी ने ये जो समाज सेवा थी उसको कैसे विकसित कर दिया, एक धार्मिक कर्तव्य के रूप में विकसित कर दिया। और उनके उत्तराधिकारी से मतलब ऐसा नहीं जिनके संग गांधी का नाम जुड़ा है वो उत्तराधिकारी, उत्तराधिकारी से मतलब जो उनके अनुयायी हैं, जो उनके मानने वाले हैं, गांधी जी के जो विचार थे उनमें विश्वास रखने वाले हैं, उन लोगों ने क्या किया है, उनकी इस धारणा को कि समाज सेवा करना क्या है, एक धार्मिक कर्तव्य है, उसको और आगे बढ़ाया है। चलिए आगे देखते हैं। Mahatma Gandhi was looked on by many both Indian and Europeans. बहुत से भारतीय और यूरोपियन महात्मा गांधी को भारतीय परंपरा का प्रतीक मानते हैं। ठीक है। As the epitome of Hindu, Hindu tradition.
But this is a false judgment for he was much influenced by western ideas. बहुत से भारतीय और यूरोपियन ऐसे हैं जो गांधी जी को भारतीय परंपरा का एक प्रतीक मानते हैं। ये मानते हैं कि गांधी जी जो है भारतीय परंपरा का एक सिंबल है, लेकिन ये जो धारणा है वो ठीक नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि ये जजमेंट जो है फॉल्स है, वो ऐसा नहीं है। क्यों? क्योंकि देखो लिखा है ना, much influenced by western ideas, क्योंकि जो वेस्टर्न आइडियाज़ थे, पश्चिमी देशों के जो विचार थे, उनका प्रभाव महात्मा गांधी पर अधिक दिखाई देता है, अधिक पड़ा था उन पर प्रभाव। Gandhi ji believed in the fundamentals of his ancient culture. Gandhi ji अपने देश के प्राचीन संस्कृति के मूल सिद्धांतों में विश्वास रखते थे। फंडामेंटल्स यानी मूल सिद्धांत जो थे प्राचीन संस्कृति के, उसमें विश्वास रखते थे। But his passionate love of the underdog and his antipathy to caste, though not unprecedented in ancient India. किंतु जो लोग पीड़ित थे, ठीक है, अंडरडॉग मतलब the person who is treated badly, यानी जो लोग बहुत ज़्यादा बुरी तरीके से जिनके संग व्यवहार किया जाता था, है ना, जो शोषित लोग थे, पीड़ित व्यक्ति थे, किंतु पीड़ित व्यक्तियों के प्रति उनका असीम प्रेम और जाति प्रथा के प्रति उनकी क्या चीज़, असहिष्णुता, यानी जाति प्रथा को वो पसंद नहीं करते थे, ठीक है। तो जाति प्रथा के प्रति उनकी जो असहिष्णुता थी वो इन सिद्धांतों के एकदम विपरीत थी। यानी एक तो क्या चीज़ पसंद नहीं थी उनको, कास्टिज्म पसंद नहीं था, और जो पीड़ित व्यक्ति थे, गरीब थे, शोषित थे, उन लोगों के ऊपर अत्याचार करना उनको बिल्कुल अच्छा नहीं लगता था, जातिवाद उन्हें बिल्कुल पसंद नहीं था। तो ये सब चीज़ें जो एंशिएंट कल्चर था उसके विरुद्ध थी ना, तो ये चीज़ें उनके विरुद्ध थी। आगे देखिए क्या होता है, though not unpleasant in ancient India were orthodox in the extreme and owed more to the European 19th century liberalism than to anything Indian. यद्यपि ऐसे दृष्टांत प्राचीन भारत में भी मिल जाते हैं, कैसे जातिवाद वाले इस तरीके के मिल भी जाते हैं, और इनके जो हम कह रहे थे, अभी बता रहे थे कि उनके विचार कैसे थे, वो पश्चिमी सभ्यता से ज़्यादा प्रभावित थे ना, तो उसके लिए आगे बताया गया है कि और अपने इन विचारों के लिए वो किसी भी भारतीय तत्व की अपेक्षा, यानी भारतीयता के किसी भी संस्कृति के किसी और चीज़ की अपेक्षा क्या था कि 19वीं शताब्दी में जो लिबरलिज्म, लिबरलिज्म मतलब उदारवाद था, उसके वो अधिक ऋणी थे। ओड मतलब ऋणी थे, यानी उससे वो बहुत अधिक प्रभावित। His faith in non violence was as we have seen, उनका जो विश्वास हम अहिंसा में देखते हैं, by no means typical of Hinduism, तो वो किसी भी तरीके से हिंदुज़्म का, हिंदुत्व का प्रतीक नहीं है। His predecessors in revolt, यानी रिवॉल्ट मीन्स होता है विद्रोही, तो जो विद्रोह में रत उनसे पहले के जो प्रेडिसर्स थे, उनसे अग्रज जो थे, द एबल मारा, मराठा ब्राह्मण, उसमें कौन थे? योग्य मराठा ब्राह्मण, बीजी तिलक यानी Bal Gangadhar Tilak, and Gandhi ji's impatience lieutenant Subhash Chandra Bose, और गांधी जी के सबसे इम्पेशेंस यानी उत्साही, जिनमें धैर्य की कमी थी, सुभाष चंद्र बोस, इस विषय पर कैसे दिखाई देते हैं? Were far more orthodox in this respect, इस विषय पर ज़्यादा रूढ़िवादी दिखाई देते हैं। गांधी जी इतने रूढ़िवादी नहीं थे जितने ये लोग दिखाई देते हैं हिंदुत्व के विषय पर। आगे बताते हैं वो, फॉर गांधी जीज पैसिफिज्म, पैसिफिज्म मतलब उनका शांतिवाद, तो for Gandhi ji's pacifism we must look to the sermon on the mount and the Tolstoy. तो गांधी जी के शांतिवाद के लिए, जो शांतिवाद के प्रचारक थे वो, उसके लिए हमें क्या देखना होगा? सेरेमन होता है उपदेश देना, तो सेरेमन ऑन द माउंट यानी ईसा मसीह ने जो पहाड़ पर उपदेश दिया था उसके बारे में यहाँ बात हो रही है कि गांधी जी के शांतिवाद के लिए हमें ईसा मसीह द्वारा पहाड़ पर दिए हुए उपदेशों को तथा टॉलस्टॉय, टॉलस्टॉय कौन थे? टॉलस्टॉय एक उपन्यासकार थे, राइटर थे बहुत बड़े, तो टॉलस्टॉय की ओर देखना होगा। यानी टॉलस्टॉय ने जिन बातों का समर्थन किया है उनके लिए हम गांधी जी के विचारों को ये मान सकते हैं कि गांधी जी उनके विचार से प्रभावित थे। ठीक है, इसलिए शुरू में उन्होंने कहा कि उन पर इस चीज़ के लिए पश्चिमी सभ्यता का प्रभाव दिखाई देता था। आगे देखिए, his championing of women's right is also the result of western influence. तो जो है नारियों के अधिकारों की वकालत, यानी नारियों के अधिकारों की जो वकालत की थी, जो समर्थन किया था उन्होंने, उस पर हम क्या देख सकते हैं कि पश्चिमी प्रभाव जो है हमें दिखाई देता है। ये जो रिजल्ट हमें दिखाई दिया कि नारियों के अधिकारों की उन्होंने वकालत की, ये चीज़ हमें किसका रिजल्ट है कि पश्चिमी प्रभाव का रिजल्ट है। In his social context he was always rather an innovator than a conservative. उनके अगर हम सामाजिक संदर्भ की बात करें तो वो अपने सामाजिक संदर्भ में हमेशा ही कैसे रहे, परंपरावाद की अपेक्षा नवीन विचारों के प्रवर्तक रहे हैं, है ना, इनोवेटर रहे हैं, नए विचार प्रस्तुत करने वाले रहे हैं, कंजर्वेटिव नहीं रहे वो, ठीक है। परंपरावादी की अपेक्षा वो कैसे रहे हैं, नए विचारों के प्रवर्तक रहे हैं महात्मा गांधी, ठीक है। आगे देखिए, though some of his colleagues thought his programme of limited social reform too slow. आगे बताते हैं कि यद्यपि उनके साथ काम करने वाले जो कलीग्स थे उनके कुछ व्यक्ति उनके द्वारा किए गए सामाजिक सुधारों के कार्यक्रम को सीमित मानते थे और क्या कहते थे कि इनकी जो गति है इसकी सोशल रिफॉर्म की वो बहुत स्लो है, बहुत धीमी गति से विकास होता है इनके उसका, ठीक है, ऐसा उनके जो साथ काम करने वाले कलीग्स थे उनका मानना था। He succeeded in shifting the whole emphasis of Hindu thought towards a popular and egalitarian social order in place of the hierarchy of class and caste. आगे देखिए क्या होता है कि फिर भी वो क्या था, हायरार्की मतलब होता है किसी चीज़ को क्रम अनुसार चलना, श्रेणीबद्ध तरीके से, है ना। तो फिर भी वो श्रेणीबद्ध वर्ग तथा जाति के स्थान पर हिंदू विचारधारा के संपूर्ण दबाव को लोकप्रिय एवं समानतावादी सामाजिक व्यवस्था की ओर मोड़ने में सफल हुए। गांधी जी उस जो क्लास और कास्ट की अपेक्षा क्या किया उन्होंने, समानतावादी, ठीक है। Following up the work of many less well known nineteen century reformers, Gandhi ji and his followers of Indian National Congress have given new orientation and new life to Hindu culture after centuries of stagnation stagnation. तो नाइनटीन सेंचुरी यानी उन्नीसवीं शताब्दी के को जो कुछ कम प्रसिद्ध है ना, गांधी जी के जो फॉलोअर्स थे, जो वेल कम वेल नोन थे ना, लेस वेल नोन यानी कम प्रसिद्ध समाज सुधारकों के कार्यों का अनुकरण करते हुए, उनको फॉलो करते हुए गांधी जी तथा भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के उनके जो फॉलोअर्स थे, उन्होंने शताब्दियों से निष्क्रियता के पश्चात हिंदू संस्कृति को एक नवीन दिशा और जीवन प्रदान किया। जो शताब्दियों से हिंदू संस्कृति बिल्कुल निष्क्रिय पड़ी हुई थी, यानी जैसे रूढ़ी चलती आ रही है वैसी चलती चली जा रही थी, चलती चली जा रही थी, तो उसको उन्होंने क्या किया, उन्होंने उन्होंने एक उसे नवीन दिशा प्रदान की, एक नया जीवन प्रदान किया। Today there are few Indians, whatever their creed, who do not look back with pride on their ancient culture. आज बहुत कम ऐसे भारतीय हैं, चाहे वो किसी भी धर्म को मानने वाले हों, जो अपनी प्राचीन संस्कृति पर गर्वित ना हो। हमारे यहाँ ऐसे बहुत कम लोग होंगे जो भारतीय संस्कृति पर गर्व नहीं करते होंगे, ठीक है। And there are few intelligent Indians who are not willing to sacrifice some of its effect elements so that India may develop and progress. और कुछ ऐसे बुद्धिमान भारतीय भी हैं जो अपनी संस्कृति के कमजोरियों को छोड़ने के इच्छुक हैं। मतलब हमारी संस्कृति में जो भी कमी है उसको हम दूर करें, ऐसे भी लोग हैं। ज़रूरी नहीं है जो परंपरा से चलता चला आ रहा है, अगर कुछ गलत है तो गलत को ही आगे बढ़ाए चले जा रहे हैं, ऐसे नहीं है। तो कुछ बुद्धिमान लोग ऐसे भी हैं कि जो अपनी संस्कृति में कमजोरियां हैं उनके छोड़ने के इच्छुक हैं, ताकि भारत विकसित होकर उन्नति कर सके। Politically and economically India faces many problems with great difficulty. राजनीतिक और आर्थिक रूप से भारत के सामने बहुत सी समस्याएं हैं। And no one can forecast her future with any certainty. और कोई भी व्यक्ति निश्चित रूप से नहीं कह सकता कि उसका भविष्य क्या होगा। उसका मतलब भारत का, और हर का प्रयोग यहाँ क्यों हुआ है? क्योंकि हर हम भारत माता कहते हैं, इसलिए हर लाया गया, ठीक है, हर फ्यूचर इसलिए बोला गया। तो भारत माता का भविष्य क्या होगा कोई भी निश्चित रूप से नहीं कह सकता है। बट किंतु it is safe to predict that, ये अनुमान लगाना उचित, whatever the future may be, the Indians of coming generation will not be unconvincing and self-conscious copies of Europeans. किंतु ये अनुमान लगाना उचित और सुरक्षित है, सेफ है कि भारत का भविष्य चाहे कुछ भी क्यों ना हो, आने वाली जो जनरेशन है, पीढ़ियां हैं, वो क्या करेंगी? यूरोपियों का यानी यूरोप वासियों का अंधा अनुकरण नहीं करेंगी वो। और वो कैसे होंगे? वो ऐसे व्यक्ति होंगे, किस तरीके के होंगे वो? But will be man rooted, वो जड़ों से जुड़े हुए लोग होंगे, in their traditions and aware of the continuity of their culture. वो ऐसे लोग होंगे जो जड़ों से जुड़े हुए होंगे, जिनकी जड़ें अपनी परंपराओं पर ही आधारित होंगी तथा उन्हें अपनी संस्कृति की जो कंटिन्यूटी है, कंटिन्यूटी मतलब निरंतरता, निरंतरता का ज्ञान होगा। ठीक है। Already after only seven years independence, स्वतंत्रता प्राप्ति के केवल सात वर्ष बाद ही the extremes of national self denigration and the fanatical culture chauvinism are disappearing. इसमें थोड़े से हार्ड वर्ड हैं, पहले आप इनका मीनिंग समझ लीजिए। देखिए, ये है च्यूनिज्म। च्यूनिज्म होता है उग्र राष्ट्रवाद, ठीक है, उग्र राष्ट्रवाद। सेल्फ जो है सेल्फ कंडेमनेशन यानी आत्मनिंदा। फैनेटिकल, फैनेटिकल मीन्स होता है जो है कट्टर लोग जो होते हैं, जो संस्कृति गौरव उस पर आवश्यकता से अधिक क्या करते हैं, उत्साहपूर्वक एकदम प्रशंसा करते हैं, कट्टरवादी जिस तरीके के लोग होते हैं उस तरीके के लोगों को बोला जाता है फैनेटिकल। तो आप समझते हैं, अब आपको अच्छे से समझ में आएगा ये। देखिए, the extremes of national self denigration and fanatical culture chauvinism are disappearing. तो स्वतंत्रता प्राप्ति के केवल सात वर्ष के बाद ही राष्ट्रीय तिरस्कार करने वाले, यानी जो कट्टरपंथी लोग थे, अनुदारपंथी लोगों के जो समूह थे, और सांस्कृतिक गौरव की परंपरागत अनुयायियों के वर्ग जो है कम होते जा रहे हैं। ठीक है, we believe that Hindu civilization is in the act of performing its most spectacular feat of synthesis. हमारा विश्वास है कि हिंदू सभ्यता संश्लेषण, सिंथेसिस मीन्स संश्लेषण के सबसे अधिक महत्वपूर्ण कार्य में लगी हुई है। ठीक है, सबसे महत्वपूर्ण कार्य में लगी हुई है। In the past it has received, adapted the digested elements of many different cultures. Past में यानी भूतकाल में इसमें बहुत सी विभिन्न प्रकार की संस्कृतियों के मुख्य तत्वों को डाइजेस्ट किया है, ग्रहण किया है, ग्रहण करके एकदम क्या कर लिया, उसको आत्मसात किया है। ठीक है, इंडो यूरोपियन जैसे भारतीय यूरोपियन, मेसोपोटामियन, मेसोपोटामियन, ईरानी, ईरानी, ग्रीक, रोमन, सीथियन, तुर्की, फारसी और फारसी, पर्सियन एंड अरब और अरब देश की, ये इतनी सारी संस्कृतियाँ हमारे यहाँ समाहित हैं। With each new influence it has somewhat changed. प्रत्येक नए प्रभाव के कारण भारतीय सभ्यता में कुछ परिवर्तन भी आया है। जब नई नई चीज़ें आके मिलेंगी तो चेंज भी आएगा, तो कुछ परिवर्तन भी आया है। Now it is well on the way of assimilation, assimilating assimilating the culture of the West. अब ये पश्चिमी सभ्यता को आत्मसात करने की दिशा में ठीक प्रकार से अग्रसर है, यानी ठीक प्रकार से आगे बढ़ रही है। ठीक है। एसिमिलेटिंग मीन्स होता है, एसिमिलेटिंग मीन्स होता है बच्चों किसी चीज़ को एब्जॉर्ब करना, यानी अपने अंदर समाहित कर लेना। ठीक है। Hindu civilization will we believe retain its countryman. हमारा विश्वास है कि जो हिंदू सभ्यता है, हिंदू सभ्यता है वो अपनी निरंतरता को क्या रखेगी, बनाए रखेगी। रिटेन इट्स कंटिन्यूटी, अपनी सभ्यता को बनाए रखेगी। The Bhagavad Gita will not cease to inspire man of action. Bhagavad Gita कार्यशील व्यक्तियों को प्रभावित करती रहेगी। And the Upanishad man of thought. Upanishad विचारशील व्यक्तियों को क्या करेंगे, विचारशील व्यक्तियों को प्रेरणा देते रहेंगे। ठीक है। The charm of and graciousness of the Indian way of life will continue, however much affected it may be by the labor saving device of the West. भारतीय जीवन धारा का आकर्षण तथा गौरव निरंतर रहेगा, ग्रेशियसनेस, चाहे पश्चिम की श्रम बचाने की युक्तियों से यह कितनी ही अधिक प्रभावित क्यों ना हो, है ना। लेबर सेविंग डिवाइसेस से ही तो प्रभावित हो रहे हैं वहाँ की मशीनें जो आ रही हैं, तो श्रम बचाने वाली युक्तियों से कितने ही प्रभावित क्यों ना हो। ठीक है। People will still love the tales of the heroes of the Mahabharata and Ramayana and the loves of Dushyant and Shakuntala and Pururava and Urvashi.
महाभारत और रामायण काल के महापुरुषों की जो कहानियाँ हैं वो दुष्यंत और शकुंतला, पुररवा और उर्वशी की जो प्रेम कथाएँ हैं उनको लोग पसंद करते रहेंगे। ठीक है। The quiet and gentle happiness which has at all the times pervaded Indians life where oppressions. शांति और आनंद प्रत्येक काल में भारतीय जीवन पर छाए रहे हैं और ऑपरेशंस इन और अत्याचार, डिजीज, रोग एंड पॉवर्टी और निर्धनता have not overclouded it will surely not it will surely not it will surely not vanish before the more hectic ways of the West. रोग, निर्धनता, यहाँ तक बात हो गई थी। अत्याचार, रोग, निर्धनता ने सदैव इस अधिक, इसको और अधिक ओवर क्लाउडेड नहीं किया है, मतलब और ज़्यादा बोझिल नहीं किया है। ये सब it will surely not vanish before the more hectic ways of West. ये सब पश्चिम से अधिक उत्तेजनापूर्ण वातावरण के समक्ष निश्चय ही अदृश्य नहीं होंगे। ऐसा नहीं होगा कि ये जो है गायब हो जाएं। ठीक है। Much that was unless in ancient Indian culture has already preside. भारतीय संस्कृति में जो कुछ भी निरर्थक था उसका अधिकांश भाग क्या हो गया है, प्रिसाइड हो गया है, नष्ट हो चुका है। जो निरर्थक था वो अधिकांश नष्ट हो चुका है। The extravagant and the barbarous hecatombs of the Vedic age have long since been forgotten. वैदिक युग के अधिक खर्चीले और पशुओं की बलि दिए जाने वाले कष्टदायक यज्ञ बहुत पहले ही भुला दिए गए हैं। ठीक है। प्रेसाइड्स का मतलब होता है जो चीज़ नष्ट हो गई हो। एक्स्ट्रावेगेंट का मतलब होता है फिजूल खर्च। ठीक है। अनसिविलाइज्ड आपको पता ही है। हेक्टोम्बस मीन्स होता है बलि देना। ठीक है। तो वो सब चीज़ें क्या गई हैं, बहुत पहले भुला दी गई हैं। आगे देखिए वो क्या बता रहे हैं। दो, अब दो से मतलब यद्यपि अभी भी क्या हो रहा है बहुत जगह। Vedic age have long since been forgotten though animal sacrifice continue in some sects. बहुत से कुछ ऐसे सेक्ट हैं, कुछ ऐसे संप्रदाय हैं जहाँ पर पशु बलि जो है अभी भी जारी है। Widows have long ceased to be burnt on their husband's pyre.
अब जो है पतियों की चिताओं के साथ, पेयर मीन्स होता है चिताएं, तो पतियों की चिताओं के साथ विधवाओं को अब जो है जलाना बंद कर दिया गया है, अब उनको नहीं जलाया जाता है। Girls may not be, may not by law be married in childhood. छोटे बच्चों की, लड़कियों की जो है अब कानून के अनुसार छोटी लड़कियों की बाल्यकाल में ही शादी नहीं की जाती है। ठीक है, अब जो है बाल विवाह बंद हो गए हैं। बहुत सारी चीज़ें अब क्या हो गया है, हमारी जो देश है, कंट्री है, उसमें बहुत सारी चीज़ें अब बदल गई हैं। In buses and trains all over India Brahmans rub rub shoulders with the lowest caste without consequences to grave pollution. अब बता रहे हैं कि पूरे भारत में ब्राह्मण रेलगाड़ियों तथा बसों में जो नीची जाति के लोग हैं उन लोगों के साथ जो है बिना कोई भेदभाव करे, कोई बिना पवित्रता अपवित्रता का ऐसा कुछ ध्यान किए, बिना चिंता के वो क्या कर रहे हैं, कंधे से कंधा रगड़ के यात्रा कर रहे हैं। यानी अब कोई भेदभाव नहीं रहा है। ये जो पॉल्यूशन था, ये जो विचार थी, अपवित्रता थी, वो सब गंभीरता से ख़त्म कर दी गई है, वो सब ख़त्म हो गया, अब ऐसा कुछ भी नहीं बचा है। And the temples are open to all by law. अब जो है मंदिर कानून के अनुसार सबके लिए खोल दिए गए हैं। कास्ट इज़ वैनिशिंग, अब जो जाति प्रथा थी वो ख़त्म हो गई है। The process began long ago, ये प्रक्रिया बहुत पहले ही शुरू हो गई थी, बहुत पहले। But its pace is now so rapid that the more objectable objectionable features of caste may have disappeared within the generation or so. अब जो है ये सब चीज़ें पहले ही ख़त्म हो गई थी, लेकिन अब क्या हुआ है, इसकी गति और तेज़ हो गई है। इतनी तेज़ हो गई है कि जाति प्रथा के अधिक जो आपत्तिकारक तत्व थे वो क्या हो गया है, वो एक दो पीढ़ियों पीढ़ियों में अब समाप्त हो जाएंगे। अब आगे आगे बढ़ते जाएंगे, जाति प्रथा जो है बिल्कुल ही ख़त्म हो जाएगी। The old family system is adapting itself to present day condition. और परिवार का जो प्राचीन पद्धति अपने आप को वर्तमान काल की परिस्थितियों के अनुसार ढाल रही है। अब जो है प्राचीन पद्धतियाँ वर्तमान काल की परिस्थिति के अनुसार आगे बढ़ती जा रही हैं। In fact the whole face of India is altering but the culture tradition continues and it's will never be lost. और लेकिन वास्तव में क्या है कि भारत का संपूर्ण चेहरा ही परिवर्तित हो रहा है, किंतु संस्कृति परंपराएं चालू हैं और वो कभी भी समाप्त होने वाली नहीं है। I hope बच्चों ये चैप्टर आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा, और ये चैप्टर आपको अच्छे से समझ में आ गया है तो मेरे इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिल सके। अब एक ख़ास बात, अब हमारा कोर्स लगभग पूरा ख़त्म हो चुका है। अब हम शुरू करेंगे इसकी एक्सरसाइज, जिसमें एक्सप्लेनेशन, पोइट्री की सेंट्रल आइडियाज़ वो आने वाली वीडियोस में आपको मिलेंगी। तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching.